Hello friends, minta rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं parwal do pyaza. Parwal do pyaza बनाने के लिए सबसे पहले हम parwal लेंगे। और अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मैं कोई भी रेसिपी डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मेरी सभी रेसिपी हेल्थ को ध्यान में रखकर बनाई जाती है। कम से कम तेल मसाला में बनाने की हमेशा मैं कोशिश करती हूँ। जैसा खाना मेरे घर में बनता है उसी प्रकार से मैं आपको वीडियो में भी दिखाती हूँ। आज हम बनाएंगे parwal. Parwal ki sabji बनाने सबसे पहले हम parwal को साफ़ कर लेंगे और उसका दोनों दोनों साइड का भाग काट लेंगे और उसके छील लेंगे। छीलने के बाद अगर parwal हरी है तो उसके बीज मुलायम होते हैं, अगर parwal पीली है तो उसके बीज कड़े होते हैं, इसलिए उसके बीज निकाल दें और लंबा चीरा लगाकर काट लें। ऐसा काटने से सब्जी बहुत देखने में अच्छी लगती है और जल्दी पक भी जाती है। कोशिश करें कि parwal हरी ही लें, क्योंकि हरी parwal बहुत टेस्टी बनती है और उसके बीज भी मुलायम होते हैं। अगर पीली हो तो उसके पूरे बीज निकाल दें, क्योंकि सब्जी पक जाती है तो भी इसके बीज नहीं पकते, बहुत कड़े रहते हैं। हम इसी आकार में पूरी parwal अपनी काट लेंगे। Parwal ki sabji तो आपने बहुत बार बनाई हो, एक बार मेरे तरीके से आप ज़रूर बनाइए। मेरे घर में भी मेरे बच्चे parwal नहीं खाते थे, पर इस तरीके से बनाने से अब वो खाने लगे हैं। जैसे हमारी parwal कट जाएगी, यहाँ पर हम एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। हमारा तेल गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम एक छोटी चम्मच जीरा और एक छोटी चम्मच Kalonji डाल देंगे और इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। और यहाँ पर हम अपनी एक कटी हुई प्याज डाल देंगे। इसे भी एक मिनट तक हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। इसके बाद हम अपना अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्ची कटी डाल देंगे। इन्हें भी हम एक मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद कटा हुआ टमाटर डाल देंगे।
जैसे टमाटर मिला देंगे और अब हम कुछ मसाले डाल देंगे। यहाँ पर एक छोटी चम्मच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार, एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच Garam Masala Powder, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर और अच्छे से मिला देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे मसाला अच्छे से पक जाए। अब एक मिनट तक हम मसाला पका लेंगे। अब हम कटी हुई parwal डाल देंगे और इसे मसाला में मिला देंगे और ढककर एक मिनट तक पका लेंगे और एक कप दही डाल देंगे। दही डालने से सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है और इसे अच्छे से मिला देंगे और दो तीन मिनट तक ढककर पका लेंगे। दो तीन मिनट बाद हम देखेंगे हमारी parwal पककर तैयार हो गई है। हमें ज़्यादा सूखी सब्ज़ी नहीं बनाना है। यहाँ पर हम parwal do pyaza बना रहे हैं, इसलिए हम एक टमाटर स्क्वायर साइज़ में काट लेंगे और एक शिमला मिर्च, एक प्याज को कट कर लेंगे। यह डालने के बाद सब्ज़ी बहुत अच्छी दिखती है और खाने में भी अच्छी लगती है। इसे तो आप ऐसे ही खा सकते हैं। और एक दो मिनट तक और पका लेंगे और अपनी कटी हुई धनिया पत्ती डाल देंगे। अब हमारी सब्ज़ी पक चुकी है।
अब एक बाउल में निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करें। रोटी या पूड़ी पराठा किसी के भी साथ आप खा सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।